अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं आप लोगों के साथ अपनी Makeup products शेयर कर रही हूँ और कुछ Makeup products को जो है वो रीऑर्गेनाइज़ कर रही हूँ। तो अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये कार्ट जो है पहले मैं हटा लूँगी आगे से, क्योंकि कार्ट मैंने रखा हुआ था इन ड्रायर के आगे, क्योंकि रुहाब जो है वो फिर Makeup products उठा लेती है और निकालती है। तो काफ़ी टाइम से मैंने जो है वो अपनी ड्रायर को क्लीन नहीं किया था, रीऑर्गेनाइज़ नहीं किया था, तो मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल रहा था। तो अब जो है वो आज मैंने कहा रीऑर्गेनाइज़ तो करना ही है, तो आप लोगों के साथ भी अपनी जो है क्लिप वो शेयर करती हूँ। तो किस तरह से देखें सब जो है वो बिखरी हुई हैं सारी चीज़ें। पिछले दिनों में काफ़ी बिज़ी रही हूँ, कुछ दावतें थीं, कहीं जाना था, तो तैयार होना, रेडी होना और इन सब में जो है वो Makeup products जो हैं वो उल्टे सीधे हो गए वो जल्दी जल्दी में। तो सबसे पहले मैं ये जो है बैग निकाल लेती हूँ। इसमें जो है कुछ मेरी ज्वेलरी भी है और वो भी इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और Sephora से जो है मुझे कुछ गिफ्ट मिले थे, वो भी इंशाल्लाह आप लोगों के साथ नेक्स्ट व्लॉग में शेयर करूँगी। तो ये फाउंडेशंस हैं Sephora की। तो पहले सारा जो है सारे चीज़ें जो है निकाल के मैं बाहर रख देती हूँ। ये है अर्बन डिके का सेटिंग Makeup सेटिंग स्प्रे, बहुत ज़बरदस्त है, मैं इसको यूज़ कर चुकी हूँ। सारी चीज़ें निकाल के जो है मैंने अब बाहर रख दी हैं। तो अब मैं आहिस्ता आहिस्ता आप लोगों को दिखाती भी जाऊँगी। ये है Sephora का EYESHADOW, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा कलर है इसका। स्मूथली एंड ईजिली जो है ये ब्लेंड हो जाता है। और अब सारी चीज़ें निकाल के मैंने बाहर रख दी हैं। मैं साथ साथ आप लोगों को अपने Makeup products भी दिखाऊंगी। सारे तो मैं नहीं दिखा सकी, लेकिन जो चीज़ दिखा चुकी हूँ, दिखा सकी हूँ, उतनी ज़रूर दिखाऊंगी। तो ड्रायर को पहले अच्छे से मैं डिक्सी से क्लीन कर लूँगी। क्लीन करके फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जो है मैं सारे प्रोडक्ट्स क्लीन करती जाऊँगी और आप लोगों को दिखाती भी जाऊँगी। ये है मेरे पास Sephora की दो फाउंडेशंस, बहुत ही ज़बरदस्त, बिल्कुल स्मूथली ब्लेंड हो जाती हैं। एक का नंबर है एटीन और एक का नंबर है ट्वेंटी टू। तो दोनों का कलर जो है वो बहुत अच्छा है। एक का थोड़ा सा लाइट सा येलो है और एक का वाइट है। मैं आपको जो है वो स्वैच भी करके दिखाऊंगी। ईज़िली ब्लेंड होते हैं ये, लाइट वेट फाउंडेशन हैं। मैं वैसे ज़्यादातर फाउंडेशन यूज़ नहीं करती, कोई स्पेशल ओकेजन हो तो मैं उस पर यूज़ करती हूँ, अदरवाइज़ मैं डेली बेस पर फाउंडेशन नहीं यूज़ करती, क्योंकि मुझे लगता है कि स्किन ख़राब हो जाती है इसलिए, और मैं अपनी स्किन को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हूँ। तो ये देखिए बहुत ही खूबसूरत से कलर कलर हैं इनके और ईजिली ब्लेंड हो जाते हैं स्मूथली और लाइट वेट हैं, बिल्कुल लाइट वेट हैं। मुझे फुल कवरेज फाउंडेशन जो है वो बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगती। और ये मैंने पाकिस्तान से लिया था, जब मेरे भाई की शादी थी तो तब मैं गई थी पाकिस्तान, तो ये मैंने वहाँ से लिया था। ये कौन से ब्रांड का है, ब्रांड का नेम तो मिट गया, लेकिन ये EYESHADOW है, बहुत ही प्यारा कलर है, ग्रे शाइन कलर है इसका, और इसमें थोड़ा सा शाइन सा है, ग्लिटर नहीं है लेकिन शाइन है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा कलर लगता है। जैसे ही आप इसको लगाएं और ब्लेंड करें ना तो बहुत ही खूबसूरत सी शाइन दे देता है, बहुत ज़्यादा, बहुत अच्छा और बहुत प्यारा कलर है। ब्रांड इसका क्या है, नेम इसका जो है वो मिट गया, मैंने पढ़ने की पूरी कोशिश की थी, तो ये मुझे फ्री वहाँ मिला था। और ये एक मेरे पास जो है वो किट है बाम की, तो वो ये न्यूड EYESHADOW है, ये बहुत खूबसूरत, बहुत ही प्यारे कलर है। तो मैंने सोचा कि ये भी आप लोगों के साथ शेयर करूं। इसमें कुछ जो है वो ग्लिटर ग्लिटर्स भी हैं, मैट कलर भी हैं, तो आप एक पैलेट आपके पास हो तो आप इजीली ट्रैवलिंग कर सकते हैं, अपना लेके जा सकते हैं पैलेट जहाँ भी ले जाना हो। तो और भी प्रोडक्ट्स हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो ये मेरे पास एक जो है वो है ब्राउन्ज़र किट, इसमें हाइलाइटर्स भी हैं और ब्राउन्जर्स भी हैं। तो एक बार क्या हुआ कि मैं makeup अपनी ड्रायर जो सी है वो क्लीन कर रही थी, तो मुझसे जो है एक EYESHADOW नीचे गिर गया और वो टूट गया। तो ये है ग्लो किट, तो इसलिए मैं जो है बहुत आराम आराम से उसको क्लीन कर रही थी ताकि कोई भी चीज़ मेरे हाथ से नीचे ना गिरे। ये मेरे पास EYESHADOW हैं, काफ़ी पुराने, ये सात साल पुराने हैं, कलर इन ब्रांड के हैं। ये मैंने पाकिस्तान से लिए थे जब मेरी शादी हुई थी, तो ये मेरे पास तब के हैं और अभी तक ये मेरे पास जो हैं वो चल रहे हैं, बहुत अच्छे अच्छे हैं ये भी। और ये एक, एक पैलेट है मेरे पास, मैट आई शेडोज़ हैं ये, ये भी बहुत ज़बरदस्त प्यारा कलर है। तो जब भी अपने Makeup products को क्लीन करें, बिल्कुल आराम से क्लीन करें ताकि कोई भी चीज़ आपके हाथ से नीचे ना गिरे और वो टूट जाए। तो टूटती है तो फिर वो दोबारा से सही नहीं होती। अभी तक भी वो कलर मेरे पास जो है वो ऐसे का पड़ा हुआ ठीक नहीं हुआ। ये हुदा का एक न्यूड आई न्यू आई पैलेट है मेरे पास, ये भी बहुत खूबसूरत से इसके कलर हैं इसमें। और ये है जनाब MAC का फेस पाउडर, और ये MAC का BLUSH, ये MAC का प्राइमर भी है और makeup फिक्स फिक्सर भी है। तो ये मैंने अभी रिसेंटली लिया है, ये मुझे थ्री का पैक मिला था। ये तीनों चीज़ें एक पैक में थी, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अच्छी सी इसकी पैक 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 किया हुआ था ये। ये Sephora के आई शेडोज़ हैं मेरे पास। तो MAC की तो खैर वैसे ही क्या बात है, MAC की EYESHADOW हो, फेस पाउडर्स हों, पाउडर फाउंडेशंस हो या लिपस्टिक्स वगैरह हो, सब ही जो है बहुत ज़बरदस्त हैं।
ये है जनाब वो OUD MILANO का ग्लोइंग ब्राउन्ज़र। एज आप ब्राउन्ज़र भी यूज़ कर सकते हैं इसको, एज आप फेस पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। आप लोगों को याद होगा मैंने स्टोरी में इंस्टा इंस्टाग्राम की स्टोरी में लगाया था कि मैंने क्या कौन सा प्रोडक्ट यूज़ किया है जिसकी वजह से मेरे फेस पे इतना ग्लो है, तो वो यही ब्राउन्ज़र पाउडर था, मैंने इसको यूज़ किया है। बहुत ही खूबसूरत सेवन डबल ज़ीरो इसका जो है वो कलर है, नंबर है सॉरी, OUD MILANO. तो ये मैंने अभी रिसेंटली लिया है, फ़र्स्ट टाइम ही मैंने ये ब्रांड यूज़ किया, मुझे बहुत अच्छा लगा है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मैं इसकी अब फाउंडेशन ट्राई करूँगी, किसकी फाउंडेशन आई होप अच्छी ही होगी, जिसका पाउडर इतना अच्छा है। और ये मैंने लिया था पाकिस्तान से। ये है जनाब BLUSH ऑन भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं और एज अ हाईलाइटर भी आप इसको यूज़ कर सक कर सकते हैं। अच्छा पिगमेंटेशन देता है ये। ये मैंने पाकिस्तान से लिया था, अब तो मुझे उधर पसंद आ गया था, मैंने ले लिया। ये मैंने अभी रिसेंटली लिया है, फ्लावरमर का हाइलाइटर है। और ये एक जनाब बड़ी ही ज़बरदस्ती मेरे पास चीज़ है और आप लोग बताएं कि ये क्या चीज़ है। <laughs> तो ये मैंने ऑर्डर किया था शीन से, ये मैंने शीन से लिया था। ये है जनाब मेरे पास makeup ब्रश सेट, जो कि ट्रैवलिंग के लिए मैंने लिया है। आप ट्रैवलिंग के लिए इजी रहता है, आप इसमें सारे ब्रशेज़ हैं, बड़े भी हैं और EYESHADOW BLUSH भी है, आप इसमें BLUSH ऑन ब्रशेस भी हैं। तो ये कंप्लीट एक किट है, साथ मिरर भी है। तो नीचे वाला ड्रॉ जो है वो मैंने कंप्लीट कर ली थी। अब बारी आती है सेकंड ड्रॉ की, तो देखें इसमें से क्या क्या निकलता है। तो अब इसमें से देखें लास्टिक भी इसमें पड़ी हुई थी और मैं काफ़ी दिनों से ढूंढ रही थी कि लास्टिक कहाँ गई, और वो ड्रॉर में पड़ी हुई थी। तो जब आप रिऑर्गेनाइज़ नहीं करते ना चीज़ों को तो फिर ऐसे ही होता है। ये है जनाब मेरे पास बेनिफिट के दो लिप एंड चिक टिंट, एक है पीच कलर का और एक है रेड कलर का। मुझे रेड कलर वाला ज़्यादा पसंद है। ये देखें ज़रा, ये मेरे हाथ पर लगा, ये मेरे हाथ पर क्यों लगा है, इसकी भी स्टोरी है। अगले दिन क्या किया रुहाब ने, उसने मेरी ड्रायर खोल ली, ड्रायर खोल के उस, उसमें से इसने ये टिंट निकाला और पूरे उसने अपने हैंड्स पे, अपने लिप्स पे और कपड़ों पे, इवन के ड्रायर में भी सारा जो है वो पड़ा हुआ था लिक्विड, और इसके सारे ब्रश के अंदर भी, और ये सारे चारों तरफ से जो है वो लिक्विड लगा लगा हुआ है। और मैं यहीं से ही उतार उतार के जो है वो अपने फेस पर लगाती रहती हूँ ताकि ये वेस्ट ना हो। बहुत कुछ निकलेगा इसमें से। इसमें सन ग्लासेस भी इसी में पड़े हुए हैं और ज्वेलरी भी इसी में पड़ी हुई है, सारे Makeup products भी इसमें पड़े हुए हैं। और ये भी एक और मेरे पास है, ये भी मैंने अपने जहेज़ जब मेरी शादी हुई थी तब मैंने लिया था ये makeup makeup ब्रश सेट। इसके जो ब्रशेज़ हैं वो तो ख़त्म हो गए हैं और लेकिन मैंने ये है ये बैग जो है वो फेंका नहीं है, उसको मैंने रख दिया है ताकि नेक्स्ट काम आएगा। तो ये थी जनाब आज की वीडियो। आई होप कि आप लोगों ने लाइक की होगी मेरी वीडियो को। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दुआ में याद रखिएगा। और ये है जनाब मेरी ड्रायर की फ़ाइनल लुक। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।